Asslam o alikum and welcome in study corner. तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं parts of speech, जो कि बिगनर्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उनको बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले like my video, subscribe my channel and press the bell icon button ताकि इस तरह की जो भी वीडियोज़ हैं वो आप तक पहुंच जाएँ। तो आइए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं parts of speech के साथ। तो बेसिकली parts of speech जो है वो नो होते हैं, ठीक है, जिसमें आज हम इस वीडियो में parts of speech देखेंगे, उनके साथ उनके functions और उनके जॉब देखेंगे, साथ में उसके एग्जाम्पल वर्ड्स देखेंगे और उनके एग्जाम्पल सेंटेंस देखेंगे। तो आइए आज शुरू करते हैं। सबसे पहले वर्ब देखते हैं कि वर्ब क्या होता है। वर्ब हम कहते हैं किसी भी एक्शन और स्टेट को। कोई भी चीज़ जो एक्शन परफॉर्म कर रही है, जिस तरह एक्शन हो रहा है, स्टडी हो रही है, ठीक है, प्लेइंग मतलब खेल रहे हैं, तो इस तरह की जो भी काम हो रहे हैं तो उन एक्शन को हम कहते हैं कि वो वर्ब है। For example to be, have do, like, work, sing, can, must, ये क्या है इसका एग्जाम्पल वर्ड है। सिंग मतलब गाना, वर्क मतलब कोई वर्क करना, ये क्या है, वर्ब है। इसके एग्जाम्पल देख लेते हैं। English club is a website, ठीक है, इंग्लिश क्लब क्या है, is a website. I like English club, I like मतलब मैं लाइक कर रहा हूँ, एक्शन परफॉर्म हो रहा है, ठीक है, एक्शन हो रहा है कि मतलब मैं लाइकिंग कर रहा हूँ किसको, इंग्लिश क्लब को, तो ये क्या है हमारे यहाँ पर वर्ब हो गया, ठीक है। नेक्स्ट हम आते हैं नाउन के ऊपर। नाउन क्या होता है, कोई भी पर्सन हो, कोई थिंग हो, उसके नेम वगैरह को जो है हम नाउन कहते हैं। तो नाउन के example pen, dog, work, music, town, London, teacher, John, E T C, ये क्या है हमारे पास, ये हमारे नाउन है। किसी भी जगह के, किसी नाम के, किसी जानवर के, कोई भी हो, उसके नाम को हाँ जो है हम नाउन कहते हैं। For example this is my dog, अब डॉग क्या है यहाँ पर, नेम है, नाउन है। He lives in my house, house क्या है यहाँ पर, नाउन है। We live in London, London क्या है, किसी कंट्री का नेम है। तो ये नेम जो होते हैं ना किसी भी थिंग के, किसी पर्सन के, तो उसे हम कहते हैं वो नाउन है। नेक्स्ट हम आते हैं थर्ड के ऊपर एडजेक्टिव। एडजेक्टिव हम करते हैं जो नाउन की तारीफ़ को बयान करे, नाउन को बयान करे, उसे हम कहते हैं कि वो एडजेक्टिव है। डिस्क्राइब अ नाउन, जो कि नाउन को डिस्क्राइब करता है। Good, big, red, well, interesting. अब नाउन क्या है हमारे पास, कोई भी पर्सन या थिंग का नेम, हम उसको जो है, उसको जब हम डिस्क्राइब करते हैं, उसकी तारीफ़ करते हैं, तो उसके लिए जब हम वर्ड यूज़ करते हैं कि वो गुड है, बैड है, बिग है, स्मॉल है, इंटरेस्टिंग है, तो इस चीज़ को हम कहते हैं कि ये एडजेक्टिव होता है जो कि नाउन को डिस्क्राइब करे। माय डॉग आर बिग, मेरा जो डॉग है वो बिग है, बड़ा है। तो क्या डॉग किसके बारे में बात कर रहा है, किसको डिस्क्राइब कर रहा है? डॉग को। डॉग क्या यहाँ पर नाउन है और यहाँ पर नाउन को जब डिस्क्राइब किया जा रहा है क्या डॉग जो है वो बिग है। I like big dogs, मुझे बिग डॉग्स जो हैं वो पसंद हैं। फोर्थ वन पर आते हैं हम लोग डिटर्मिनर। डिटर्मिनर कहते हैं लिमिट्स और डिटरमाइंस अ नाउन। ये एक लिमिट्स होती हैं नाउन को डिटरमाइन करने के लिए। For example a, an, the, to, some, many, ये क्या है इसका एग्जाम्पल वर्ड्स हैं। हम इन्हें यूज़ करके सेंटेंस बना सकते हैं। I have two dogs, two क्या यहाँ पर डिटर्मिनर है, ठीक है। एंड सम रैबिट्स, सम क्या है डिटर्मिनर है। या हम कहें this is a tree, तो दिस क्या होगा डिटर्मिनर हो गया। द हाउस, द क्या है डिटर्मिनर है। एन एप्पल, एन क्या है यहाँ पर, यहाँ पर डिटर्मिनर है। तो डिटर्मिनर हम कहते हैं कि जो नाउन को डिटरमाइन करे उसकी लिमिट्स को, ठीक है। तो ये क्या है हमारा डिटर्मिनर। नेक्स्ट हम आते हैं एडवर्ब के ऊपर, ठीक है। एडवर्ब क्या है, जिस तरह हमने एडजेक्टिव बताया कि एडजेक्टिव हम कहते हैं कि नाउन को जो डिस्क्राइब करे, उसी तरह एडवर्ब हम कहते हैं जो वर्ब को डिस्क्राइब करे। एडवर्ब मतलब जो डिस्क्राइब करे वर्ब को, एडजेक्टिव को या वर्ब को, ठीक है, एडवर्ब को। For example quickly, silently, well, badly, very, really, ये क्या है इसके एग्जाम्पल वर्ड है, ठीक है। कि एक्शन जो हो रहा है वो कैसे हो रहा है, ठीक है। एक्शन मतलब वर्ब, वर्ब जो है वो एक्शन है, तो एक्शन कैसे हो रहा है, स्लो हो रहा है या फास्ट हो रहा है, किस तरीके से हो रहा है, तो उससे हम कहते हैं adverb. For example my dog eats quickly, मेरा जो डॉग है वो क्या कर रहा है, ईट क्विकली, मतलब ईट मतलब क्या है, वर्ब है, खा रहा है, क्या खा रहा है, क्विकली खा रहा है, जल्दी खा रहा है। तो क्या हुआ, ये वर्ब को डिस्क्राइब कर रहा है कि eats quickly. When he is very hungry, जब वो क्या था, हंग्री था बहुत ज़्यादा। ही ईट्स रियली क्विकली, वो ईट कर रहा है मतलब खा रहा है, वर्ब मतलब एक्शन परफॉर्म हो रहा है, तो उसको डिस्क्राइब हमने किया है रियली क्विकली, बहुत ज़्यादा जल्दी, ठीक है। तो ये क्या है, एडवर्ब। नेक्स्ट हम आते हैं प्रोनाउन के ऊपर। प्रोनाउन जो नाउन से, जो नाउन को रिप्लेस करके हम रखते हैं उसे हम प्रोनाउन कहते हैं। For example I, you, he, she, some, ये क्या हमारे पास प्रोनाउन है। फॉर एग्जांपल अगर मैंने किसी लड़की को आ, आ, मैंने उसका नाम नहीं लिखना तो मैं उसके इंस्टीड क्या करूँगी, प्रोनाउन यूज़ करूँगी, शी यूज़ करूँगी लड़की के लिए। अगर वो लड़का है तो मैं उसके लिए ही यूज़ करूँगी। अपने लिए मैं अपना नाम नहीं लिखना चाहती तो मैं आई यूज़ करूँगी, ठीक है। तो ये क्या है, प्रोनाउन है। For example Tara is Indian, अब तारा इज़ क्या है, इंडियन, तो मैं नेक्स्ट इसका क्या है, नाम नहीं लिखूंगा, मैं उसे प्रोनाउन से शो करूँगी, शी इज़ अ ब्यूटीफुल, वो क्या है, ब्यूटीफुल है। तो यहाँ पर क्या है, ये प्रोनाउन है। नेक्स्ट हम आते हैं प्रीपोजिशन पर। प्रीपोजिशन क्या होता है, link a noun to another word.
नाउन को किसी और वर्ड के साथ लिंक करने को हम प्रीपोजिशन कहते हैं। मतलब आ, किसी और वर्ड के साथ नाउन को जोड़ते हैं तो कोई अगर हम वर्ड यूज़ करते हैं तो उस वर्ड को हम प्रीपोजिशन कहते हैं। For example to at after on but ये क्या है हमारे पास प्रीपोजिशन है। For example we went to to क्या है? प्रीपोजिशन है। तो we went to school on Monday तो ये क्या हो रहा है? ये हमारे सेंटेंस को आपस में एक दूसरे से क्या कर रहा है? कंबाइन कर रहा है, जोड़ रहा है ज्वाइन कर रहा है। तो इन ये ज्वाइनिंग वर्ड्स है ना टू ऑन ये हमारे पास क्या ये प्रीपोजिशन है, ठीक है? नेक्स्ट हम आते हैं कंजक्शन के पास। तो ज्वाइन क्लोज और सेंटेंस और वर्ड्स जो जो भी वर्ड जो है वो आ, किसी सेंटेंस को किसी क्लोज को या किसी वर्ड को आपस में ज्वाइन करे दो चीज़ों को आपस में ज्वाइन करे दो सेंटेंस को या दो क्लोज को तो उसे हम कंजक्शन कहते हैं। For example and but when ये क्या है? कंजक्शंस हैं। For example I like dogs and I like cat देखें दोनों जो सेंटेंस हैं I like dogs I like cat इन दोनों को जोड़ने के लिए उन्होंने क्या किया? एंड का इस्तेमाल किया। And I like cats next हम आते हैं I like cats and dogs तो यहाँ पे भी दोनों को क्या करा है? केट और डॉग को आपस में जोड़ रहा है। I like cats and dogs I like dogs but I don't like cats यहाँ पे क्या इन दोनों को जोड़ा है कि मुझे डॉग्स तो पसंद है I like dogs but I don't like cats तो ये क्या है? जब दो सेंटेंस को या दो क्लोजेस को या दो वर्ड्स को आपस में ज्वाइन करना तो हम कंजक्शन यूज़ करते हैं। नेक्स्ट हम आते हैं लास्ट जो है हमारा इंटरजेक्शन ये नाइन्थ है हमारा लास्ट है इंटरजेक्शन इसे हम कहते हैं short exclamation sometime inserted into a sentence जब हम जो अचानक से कोई चीज़ होती है, जब हम उसके ऊपर रिएक्ट करते हैं तो उस चीज़ को जो है हम कहते हैं इंटरजेक्शन तो उसके लिए कुछ साइंस होती हैं, ठीक है, जो जो है किसी सेंटेंस में यूज़ करते हैं। For example oh ouch hill hi well इनके साथ क्या हम यहाँ पर इंटरजेक्शन यूज़ करते हैं। ये क्या इंटरजेक्शन है, उनके साथ हम लोग जो है ये किसी सेंटेंस में हम यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल आउच आउच क्या हमने लगाया? That hurts hi how are you या वेल I don't know तो ये क्या यहाँ पर जो अचानक चीज़ हो रही है, कोई एक्सप्लेनेशन हो रही है यहाँ पर, ठीक है तो इससे हम कहते हैं कि ये इंटरजेक्शन है। तो आज की वीडियो में इतना ही काफ़ी आई होप आपको समझ आ गया होगा। ये जो मैंने आपको पढ़ाया है बहुत ज़्यादा ईजी है बिगनर्स के लिए। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। अगर आपको कुछ भी समझ ना आया हो you can comment in comment section box I will solve your query तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। Thank you so much अल्लाह हाफिज़।